हेलो फ्रेंट्स मैं जज़्दीप आपका स्वागत करती हूं अपने यूट्यूब चैनल दिल्ली मस्ती पे जैश्री राम फ्रेंट्स आज हम जम्मू आये हैं माता वैशन दिवी की आत्रा शार्ट करने से पहले हम श्री राम जी के मंदिर श्री रगुनात मंदिर में इस मंदिर के प्रांगर में जो है तीन तरफ से जो मंदिर है उसमें तीन तरफ से सोने की परक चड़ी हुई है आगे जब हम चलते हैं मंदिर के दर्शन के लिए यहां पर 33 कोटी जिसे हम 33 करोड बोलते हैं देवी देवताओं की पिंडी रूप में स्थापिद हैं और आगे यहां पर हम जब चलते हैं 12,25,000 शाली ग्राम भी यहां पर स्थापिद हैं बार से जब हम इस मंदिर का दिश्य देखते हैं तो यह पांच स्थापिदा इसे देखने में लगता है कि पांच स्कलश हैं इसमें फिंड्स क्या आप जानते हैं 2002 में इस मंदिर पे टेर्रिस अटाइक भी हो चुका है इसको देखते हुए 11 साल यह मंदिर बन रहा और 2013 में रिक्वेस्ट पे इस मंदिर को 2013 में दुबारा खोला गया है मंदिर बहुत भव्य है जदूर देखन करने के लिए जब भी आप यहां पर आये जम्मू में और यहां पर जम्मू में दर्शन करने के लिए बहुत अच्छा मंदिर आए यह अब बने रहे हमारे चैनल दिली म देते हो चलना चाहिए जर्मी का टाइम है डिहाड़ेशन बहुत जल्दी होता है आप भी लीजे अपर जो है माता दानी को जूला जूलाया जाता है और जिनकी मन्नत पूरी होती है वो लोग कि यहां पर जूला भी चड़ाते है माता रानी को फेंच मैं चीज बताऊंगी माता वैशन देवी की यात्रा जब हम करते हैं तो आप महां पर देखते हैं कि महां पर तीन पिंडिया है वो तीन पिंडिया किन-किन की है मा सरस्वती मा लक्षमी और मा काली की तो माता वैशन देवी की पिंडी कहां है कभी ये क्रशन नहीं आया आपके मन में में माता वै कर्णी के आत्रा से पहले मारी कुछ के यातर से पहले तो के जानते हैं बहुते हैं ऑर temperature लिए पहुँ आप foto कि अभड ना?' कैंपा एक दोली का कहा पर है एक गॉर्ट कंडोली क्या ऐन सारे सवालू का उत्तर जानना ज़रूरी नहीं है इतक आँखो सब्सक्राइज करते हैं को कडुली है क्या का एक एक कॉल अर्थ मतलब कटोरा यहां पे माता ने कटोरा घिस के जल प्रकट किया था कटोरा कॉन सा था चान्दी के कटोरे को घिस के जल प्रकट किया था अब आज आती है कंडोली का क्या आर्थ है कंडोली का आर्थ है कोडियां यहां पे माता रानी पांच वर्ष की आयू में प्रकट हुई थी और 12 वर्ष की आयू के बाद कई यग और हवन करवाए और साथी साथ बंडारे भी लगवाए यहां पर मातारानी स्वैम पिंडी रूप में मा वैशनो देवी मातारानी नी मा वैशनो देवी यहां पर स्वैम पिंडी रूप में स्थापित हैं माना जाता है जब मातारानी प्रस चाम है ये नग्रोटा जिलौे में स्थाफेथ है अब नग्रोटा कहां पर किसे पहुंचा जाए याँ पर नग्रोटा जू हे जम्मू से 15 किलो मेंटर दूर रहता आप से भी यहां सकते हैं लगबक 35 किलो मेंटर की आज पर रहता है najई चैडन की क्यों के कुए में जो कोना है चांदी का उसको घित गिसके जल प्रकड किया था अब शधालुओं है हमें भी बेच रिधर याल-घृ कि लिए अपना चांद करना है नी करना इसके लिए शधालुओं धिय applies immers जयना टिन निकाला था כर टिप क्राइध मन्दिरू में पाँच सभ्सक्राइब डzent राट्टी में तो है निर्मान कों कर सकता हैै था हैं पांच माइए हो यह परिशाना ती अपने बच्छों के ऐन वा को लेकर बाट रहा है vacun Вас समस्याइं खड़ी कर रहा है कि वो किसी तरीके से पकड़े जाएं उनका अग्यातवास भंडित हो जाए भंग हो जाए ताकि उन्हें दुबारा से वनवास पर 12 वर्ष के वनवास पर जाना पड़े दुद्योरम बहुत सारी अचने खड़ी करता जा रहा था उनके मार्ग मे तो माता कुंती जो है हर माता आप में बच्चों को लेके चिंतित रहती है नि रहती है ऐसे ही माता कुंती वो बहुत जादा चिंतित थी उन्होंने माता कॉल कंडोली से प्रातना की कि है माता रानी मेरे बच्चों का अग्यातवास जो है वो बिना किसी रुकावट की सफल पूरवक पूरा हो जाए कर्था नि अपके स्वपन मेरा मंदिर का निहां पर स्थां पर तो आपके पत्चों का जो अग्याद पास्यवश Mark पूरा हो जाए का और च्छ से पूघा करते हैं एक बांच बैसे पत्धाते में निरमान करतेमि इंदिर का रात्री Common करते जो पत्थर यहां पर आसपास हमें देखने को कहीं नहीं मिल रहें किसी के घर में काफी पुराने घर भी है यहां पर किसी के घर में ऐसा पत्थर नहीं लगा हुआ जै माता दी चलिए अब हम चलते आपने अगले पड़ाव देवा माई की तरफ यह याद रखिए जब भी आप महां वैशन देवी की यात्रा करें प्रथम पड़ाव अपना रखिए कॉल कंडोली और माता को सबसे ज़्यादा प्रिये है कमल का पुष्प चड़ाइए माता को चुन्नी चड़ाइए माता को शिंगार चड़ाइए परशाद नारियल वग् हों है अब हाय है जै आप आदी फ्रेंट्स प्रथम दर्षन कौल कंडोली दूजा दर्शन कहां देवा माई अब हम आ गए हैं दीवाह के दर्शनों के लिए फिक्षे बनाे कि बना इसका उतिहास नहीं जाना चाहेंगे क्या ज़रुरह जाना चाहेंगे सब्सक् explains सब्सक्राइmission नियए घंप की संस संतान नहीं तastsom सब्सक्राइब यहां पर आगे हैं चल्सकाइब के दिन माता ने सप्तमी के दिन कंजक रूप में उनने यहां दर्शन दिये 110 साल तक माता कंजक रूप में यही रही और सप्तमी के दिन ही माता ने चोलाते आगा था आईए अब दर्शन करते हैं माता के जब हम थोड़ा जानते हैं पंडित जी से अपर इस मंदित का इतिहास यह सामने देवा माई है यहां पर कंजक रूप में प्रकट हुए थे 110 साल तक यहां पर यह माता कंजक रूप में रहे थे इसी जगह से प्रकट हुए थे और यहीं पर समागे थे वैशनु देवी का इरूप है जो लोग वैशनु देवी नहीं जा सकते दर्शन करने के लिए यहां पर आके दर्शन करने उनकी यात्रा सफल हो जाएगी जैसे आपने कोई वैशनु देवी में मन्नत मांगी होगी नहीं जा सके नहीं जा सके दो कर दो कि सावी कार हो जाएगी जे कल युग का परसिदस्तान है किसी की मुराद किसी अगर ना पूरी होगी इदर करोगे तो आपकी वश्य पूरी हो जाएगी जहां पर माता ने शामीडाजी को दर्शन दिये थे शिरीदर जी की चौत히 के दर्शिन करेंगे उनकी यात्रा सफल हो जाएगी जैसे आप कोई व्याष्णु देवी में मानता मांगते हैं नहीं जा सकते हैं वहां पे चलाने के लिए यहां पे आके चला दो के सभीकार हो जाएगी यह कल्यूक का परसिद्ध स्थान है किसी की मुराद किसी अगा ना प शामिदाश जी ने नाम रखा है उच्छा चार जी की जो चौति पिदी इस उन्हों ने कन्या रूप को जो नाम दिया वह देवामाई दिया अच्छा ये जो जगा है जैसे कभी आना हूं कट्वा से कैसे बोला जाये देवामाई का मन्दिर तो कोई जानता ही है वैसे माता जी नमाइ में ये पड़ता है मंदित इ समादी अधिक इयो मूर्टी यहाँ से शुप यह प्रेंडी रूप जеф जाये बाता है माता रानी आज भी राजमान है और इस पींडु तर्षन कीजिये अपनी सब्सक्राइब करेती घ awakam कि अब हम आचुके हैं 900 साल पुराना भूमिका मंदिर ये शिरिधर जी का घर भी है आए दर्शन करते हैं इसे यहां पे कर्ट्रा में पहला पड़ाव भी का जाता है आए जै मातादी दोस्तों अभी हम आचुके हैं भूमिका मंदिर थोड़ा जो तिहास मुझे पता था थोड़ा पंडिजी से जानते हैं ताकि पूर्ण जानकारी आप तक पहुचाई जा सके जै मातादी जै बूमिका मंदर प्राचीन मंदर नो सो साल प्राना इस मंदर में पंड़द शिरिधर जी अपनी साधना बक्ती तवस्या करते थे और इसी कुटिया के अंदर सवाल लाख आद्मियों को मातारानी ने बोजन कराया था जितने भी लोग आते गे और ये कमरा बड़ा होता गया था और इसी मंदर से बैरो बाबा ने मातारानी का पीशा किया था बंड़ारे में मासमदर बगरा मांगा था माता से तो माता कहने लगी जै कि गरीब ब्रामन गर का परशाद है यही आपको वैशन बंड़ारा मिलेगा तो बैरो बाबाबा ने मातारानी क कि बात नहीं मानना था जैसे उन्होंने माता-राणी का हाथ पगड़ा तो माता जहां से अंतर दिया नोके चले गई थी जहां से माता बान गंगा गई फिर चरनोपाद का में फिर नौ मिन्यत कुमारी मेरही गर्ब जुन में फिर दरवार जा के बहरो बाबावा जी का बाद क स्थापित किया है इनकी पूजा करते थे और इनी की पूजा से प्रसण कि यहां पे मातानीरों ने दर्शन ढूंध भंडारे के दौरान अभी आपको मतल यूजे मानी आपको बताए ब्हरोपाबा की कि मझे मासख घाना है मदिरा दीजिए शराब दीजिए तो मातराणी ने बोला कि वैशनू भंदारे में आपको ये कहां से दिया जाए तो गहने लगे नहीं मुझे यही चाहिए और फिर उनुन मातरानी यहां से आगे जैसे हम जाते हैं वैशन देवी की यात्रा के लिए आगे की और प्रस्थान बाबा का वो पर भाव के लीए कि जाहां पर हम बाबा के मंदिर जाते हैं वहां जाकर गिरा चलो साची दर्बार की जैए अब हम चलेंगे आगे वैशन देवी के दरशनों के लिए यह उनकी धरम पत्नी सुलोशना जी यह इनका मंदिर है इन्होंने ही माता की तगहोर तपस्या की इस कदर तपस्या की कि यह मरने के शहया तक पहुच गए माता राणने इतनी कड़ी परिक्षा लिया इनकी उसके बाद इनको दर्शन दिया और फिर वर्दान भी दिया कि आपकी ही पीड़ी जो है आगने वाली वंशत जो है मेरी मंदिर में सेवा करेंगे आईए दर्शन करते हैं और फिर आगे चलते हैं आई फेंज आप सब तो जानते ही है माता के दर्शन कर के जो भी आता है वो कन्या पूजन जरूर करता है लिकिन आप सब अपनी शर्दा अनुसार कन्या कहीं भी कर सकते हैं लेकिन यहां भूमिका मंदिर में कन्या पूजन का वेशेश महतु है कहा जाता है जो भी यहां कन्या पूजन करता है उसकी मुदादे पूरी होती है चलिए अब आगे चलते है जैमातादी पूरी पूरी चड़दाजा जैमातादी करदाजा जो उस बोलो जैमातादी